अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी मेंटोर उम्मे उमाइमा रुमान। आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, competency, strands, standards, benchmarks and SLOs। अच्छा, आपको डिफरेंट बुक्स में ना कम्पिटेंसी और स्ट्रैंड्स जो हैं वो एक साथ मिलेंगे, मतलब इनको इंटर एक्सचेंजेबली यूज़ किया जाता है डिफरेंट बुक्स में, लेकिन इन दोनों में भी एक माइनर सा डिफरेंस है, वो मैं आपको बताती हूँ वो क्या है, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि इसी वीडियो की फर्स्ट लिंक में जो कुछ आप इस लेक्चर में पढ़ेंगे ना उसका टेस्ट भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। आप इस लेक्चर को सुनने के बाद वो टेस्ट अटैम्प्ट करके और अपनी स्किल्स को जो है वो मेज़र कर सकते हैं, ठीक हो गया। अच्छा, सबसे पहले आप ये देखें कम्पिटेंसी क्या है, ठीक है। कम्पिटेंसी एक स्टूडेंट, एक लर्नर के अंदर वो खूबी है जिसकी वजह से वो कुछ लर्न करने के काबिल होता है, ठीक है। अच्छा, अब हम देखें एज अ टीचर हमारा मेथड सेम होता है पूरी क्लास को पढ़ाने के लिए। फॉर एग्जांपल हमारी क्लास में थर्टी स्टूडेंट्स हैं या थर्टी टू स्टूडेंट्स हैं, लेकिन देखें हर स्टूडेंट जो है ना वो एक जैसा रिज़ल्ट प्रोड्यूस नहीं करता। उनमें से कुछ बच्चे फर्स्ट होते हैं, कुछ सेकंड होते हैं, कुछ थर्ड होते हैं, इवन that कुछ ऐसे भी होते हैं जो कि पास भी बहुत मुश्किल से होते हैं। ऐसा होता है ना, तो ऐसा क्यों होता है, कभी सोचा आप लोगों ने? वो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हर बंदे के इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, हर इंसान की अपनी कैपेबिलिटीज़ होती हैं और उसी को हम कम्पिटेंसी कहते हैं। किसी के अंदर वो स्टेमिना जो उसकी लर्निंग पर असरअंदाज होता है, वो स्टिमुलस, वो फोर्स जिसके ज़ेर असर वो लर्निंग कर रहा होता है, वो उसकी कम्पिटेंसी होती है। कुछ बच्चे होते हैं हम उनको जैसे ही लेक्चर डिलीवर कर रहे होते हैं ना तो फ़ौरन उनको कंसेप्ट क्लियर हो जाता है, ठीक हो गया। लेकिन कुछ लोगों को डेली लाइफ एग्जांपल्स की ज़रूरत पड़ती है, जब हम उन्हें डेली लाइफ एग्जांपल्स देते हैं तो उनके कंसेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जब तक आप उनको मैनिपुलेटिव स्किल्स के थ्रू, मतलब लर्निंग बाय डूइंग के थ्रू नहीं सिखाएंगे वो नहीं समझते। उसके बावजूद एक चौथी जेनर ऐसी भी होती है जिनको आप ज़मीन आसमान उल्टा कर लें उनको ना समझ आनी होती है और ना समझ आती है। ऐसे स्टूडेंट कौन से स्टूडेंट्स होते हैं जिनको हम बिलो द लेवल रखते हैं, below the border line students कहते हैं। तो इन सब स्टूडेंट्स में डिफरेंट डिफरेंस जो है वो किस चीज़ का होता है? वो डिफरेंस इस चीज़ का होता है जिसको हम कम्पिटेंसी कहते हैं, ठीक है। मतलब एक इंसान के अंदर वो कैपेसिटी जो उसको लर्निंग में हेल्पफुल, मतलब हेल्प प्रोवाइड करती है या उसके लिए हेल्पफुल प्रूव होती है, ठीक है। ये कम्पिटेंसी होती है। आप किसी चीज़ को कितनी जल्दी लर्न करते हैं, आप किसी चीज़ को कितना ईजीली लर्न करते हैं, आप किसी किसी चीज़ को कितना हार्ड वर्क के बाद लर्न कर सकते हैं, ये हर बंदे की कम्पिटेंसी जो होती है ना वो डिफरेंट होती है। लेकिन इसको बुक्स में जो है ना स्ट्रैंड्स के साथ इंटर एक्सचेंजेबली यूज़ किया जाता है। पहले आप स्ट्रैंड्स को समझ लें, फिर मैं आपको बताती हूँ कि कम्पिटेंसी को स्ट्रैंड्स की जगह इंटर एक्सचेंजेबली क्यों यूज़ किया जाता है। देखें स्ट्रैंड्स क्या होते हैं, स्ट्रैंड्स होते हैं की लर्निंग एरियाज, ठीक है। ये इसका की वर्ड है, स्ट्रैंड्स का की वर्ड है की लर्निंग एरिया, ठीक हो गया। अच्छा, अब स्ट्रैंड क्या है, जैसे हमने फॉर एग्जांपल अपने एम्स सेट किए नेशनल लेवल पे, ठीक हो गया। मैंने आपको डिफरेंट मतलब एम्स, गोल्स और इनके बारे में पहले ही बताया होगा।
तो आप लोगों को पता ही है एम्स क्या होते हैं। हम जब लर्निंग के एम्स सेलेक्ट करते हैं ना, तो उसमें हम लोग ये देखते हैं कि हमने जो है ना अपने स्टूडेंट्स के अंदर कौन कौन सी स्किल्स जो है वो डेवलप करनी है, ठीक है। मैं आपको ना एग्जाम्पलीफाई करने के लिए ना डेली लाइफ की एग्जांपल देती हूँ कि फॉर एग्जांपल आप मैथ की बुक ले लें, ठीक है। आप बच्चों को मैथ की बुक्स के लिए जो है आप ये सोच रहे हैं कि हमने अपना करिकुलम डेवलप करना है, एज अ करिकुलम डेवलपर आप वर्क कर रहे हैं और आप ये सोच रहे हैं कि मैंने अपनी कंट्री के स्टूडेंट्स में एज अ मैथमेटिशियन कौन कौन सी स्किल्स जो है ना वो डेवलप करनी है, कौन कौन सी कम्पिटेंसीज मैंने अपने स्टूडेंट्स के अंदर इन्फ्यूज़ करनी है। मेरे ख्याल में इसी एक सेंटेंस ने आपको बता दिया होगा कि स्टैंड्स के लिए इस कम्पिटेंसी का वर्ड क्यों यूज़ किया जाता है। स्ट्रैंड वो बड़े बड़े एरियाज़ होते हैं, वो की लर्निंग एरियाज़ होते हैं जो कि आप अपने स्टूडेंट्स में इन्फ्यूज़ करना चाहते हैं, जो आप अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाना चाहते हैं, ठीक है। जैसे एज अ मैथमेटिशियन मैं सोचती हूँ कि मैं अपने स्टूडेंट्स को बेसिक अरिथमेटिक्स सिखा दूँ, या मैं ये सोचती हूँ कि मैं एडवांस्ड अरिथमेटिक्स सिखा दूँ, या मैं उनको मॉडर्न अरिथमेटिक्स सिखा दूँ, या मैं उनको अकाउंटेंट से रिलेटेड, अकाउंटेंसी से रिलेटेड जितनी भी मतलब अरिथमेटिक फंक्शंस हैं वो सिखा दूँ, या मैं ये चाहती हूँ कि मैंने फॉर एग्जांपल मैंने सेकेंडरी लेवल पर या फिर आप ऐसा समझ लें कि एलिमेंट्री लेवल पे करिकुलम जो है ना वो डेवलप करना है, तो मैं अपने बच्चों को क्या सिखाऊंगी? मैं सिंपल प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, फिर उसके बाद डिफरेंट फ्रैक्शंस के क्वेश्चंस उनको मैं करा दूंगी। उसके अलावा मैं उनको क्या कराऊंगी, मैं उनको H C F, L C M ये कंसेप्ट्स दूंगी। उसके अलावा मैं उनको ज्योमेट्रिकल कंसेप्ट्स दूंगी, मैं उनको अलजबरा के कंसेप्ट्स दूंगी। ऐसे ही होगा ना। तो अब की लर्निंग एरिया क्या है, सिंपल वर्ड में मैं आपको ये बताती हूँ कि मैथ का जो हमारा एक चैप्टर होता है ना, फुल चैप्टर, जिसको हम उर्दू में बाब कहते हैं, बाब एक बेस्ट एग्जाम्पल है स्ट्रैंड्स की, ठीक है। मतलब अलजबरा का पूरा एक चैप्टर है, पूरा एक बाब है, वो एक स्ट्रैंड, स्ट्रैंड, स्ट्रैंड है आपकी बुक में मैथ की एस एल ओस के लिए। अच्छा, अब आपने ज्योमेट्री पढ़ानी है, ज्योमेट्री का एक अलग से पोर्शन है, वो आपका स्ट्रैंड है। आपने अपने बच्चों को बेसिक अरिथमेटिक्स सिखाने हैं, ठीक है, उसका अलग से स्ट्रैंड है। आपने बच्चों को मेंटल मैथमेटिक्स सिखानी है, वो उनका अलग से मतलब एक स्ट्रैंड्स आपने बुक में डाल दिए, ठीक हो गया। ये डिफरेंट स्ट्रैंड्स है। जैसे फॉर एग्जांपल आपकी मैथ के बुक में नाइन चैप्टर्स है ना, ठीक है, नाइन चैप्टर्स हैं, तो वो आपके उस बुक के नाइन स्ट्रैंड्स हैं असल में, ठीक है। यही स्ट्रैंड्स जो हैं हेल्पफुल प्रूव होते हैं हमारे स्टूडेंट्स की लर्निंग कंपिटेंसीज को डेवलप करने में, ठीक है। यानी हमारा जो फॉर एग्जांपल अलजबरा का स्ट्रैंड है, वो हमारे स्टूडेंट्स में अलजेब्रिक फंक्शंस को, अरिथमेटिक्स को फिल करने में, सॉल्व करने में हेल्पफुल प्रूव होता है, ठीक है। तो वो अलजेब्रिक कंपिटेंसी डेवलप कर रहा है, ठीक है। ज्योमेट्री का जो स्टैंड है वो ज्योमेट्रिकल कंपिटेंसी हमारे स्टूडेंट्स में डेवलप कर रहा है। अब अगर बेसिक अरिथमेटिक्स के का स्ट्रैंड है तो वो बेसिक अरिथमेटिक की कंपिटेंसी हमारे स्टूडेंट्स की डेवलप कर रहा है, तो इसलिए हम स्ट्रैंड्स को कंपिटेंसी भी आ, कह लेते हैं।
ठीक हो गया। असल में ये दो अलग कंसेप्ट्स हैं, लेकिन बुक में मतलब अब ये जो SNC के सिलेबस में, सिंगल नेशनल करिकुलम में इस चीज़ को बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है कि कम्पिटेंसी और स्ट्रैंड्स को इंटर एक्सचेंजेबली यूज़ किया गया, तो उसकी वजह यही है कि एक स्पेसिफिक स्ट्रैंड जो होता है वो हमारे स्टूडेंट्स में एक स्पेसिफिक कम्पिटेंसी को डेवलप कर रहा होता है, जैसे अलजबरा को, ज्योमेट्री को। ठीक हो गया। अच्छा, एंड में मैंने आपको एक असाइनमेंट भी देनी है और इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि ये लेक्चर सुनने के बाद आप लोग इस काबिल ज़रूर हो जाएंगे कि आप उस एग्ज़ाम्पल को इसके साथ कोट कर सकें, मतलब कम्पिटेंसी स्टैंडर्ड बेंचमार्क SLOs के साथ आप रिलेट करके मुझे बता सकें। ठीक हो गया। अब हम आ जाते हैं स्टैंडर्ड्स की तरफ। स्टैंडर्ड क्या होता है? ठीक है, होपफुली आपको कम्पिटेंसी और स्टैंड्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं? स्टैंडर्ड जो होती है ना, ये स्टैंड की ब्रॉड डिस्क्रिप्शन होती है। ठीक है, स्टैंड एक आउटलाइन की शक्ल में हो गया ना, मतलब फॉर एग्जांपल मैं ये नहीं कह रही कि ये होता ही आउटलाइन है, मतलब मैं आपका कंसेप्ट जस्ट डेवलप करने के लिए आपको बता रही हूँ कि एक बड़ा बाब जो है ना वो आपका स्टैंड है। ठीक है, लेकिन स्टैंडर्ड क्या है? स्टैंडर्ड उसमें छोटी छोटी एक्सरसाइजेज हैं आपकी। ठीक है, जैसे आप अलजबरा का बाब है ना, अब एक एक्सरसाइज आपकी होगी अलजेब्रिक फंक्शंस के आ, को प्लस करने की, ठीक है, एडिशन की, दूसरी होगी अलजेब्रिक फंक्शंस की माइनस करने की, सब्ट्रैक्शन की एक्सरसाइज होगी, फिर एक उसकी मल्टीप्लिकेशन की एक्सरसाइज होगी, एक उसकी डिवीजन की एक्सरसाइज होगी, एक उसकी डेली लाइफ एग्जांपल्स की, मतलब डेली लाइफ रूटीन के जैसे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस होते हैं उनकी एक जो है एक आपकी एक्सरसाइज शामिल होंगी। तो ये जो एक्सरसाइजेज है ना आपकी मैथ की बुक में, वो बेस्ट एग्जांपल है आपके स्टैंडर्ड्स की। ठीक है, एक बाब के अंदर जो छोटे छोटे सबक हम पढ़ते हैं ना, एक्सरसाइजेज हम पढ़ते हैं करते हैं, वो हमारे स्टैंडर्ड्स होते हैं। ठीक हो गया, होपफुली आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अच्छा, अब उसके बाद हम देखते हैं बेंचमार्क क्या होता है। बेंचमार्क कहते हैं निशानी लगा लेना किसी चीज़ की। आपको याद होगा जब हम छोटे होते थे ना, तो हम अपनी बुक्स में ना जो अक्सर कलरफुल चार्ट्स की प्यारी प्यारी सी शेप्स बना के उसकी कोई टेडी बेयर कट कर लेना, कोई माउस कट कर लेना, कोई छोटा सा मतलब कोई भी ऐसी शेप जो हमें पसंद होती थी उसको कट करके और हम अपनी बुक में ना अलग अलग जगहों पे, जैसे आज का आज हमने ये वाला चैप्टर पढ़ा तो हम एक निशानी लगा के रख लेते थे। फिर जैसे ही हम बुक खोलते थे ना, तो क्योंकि हमारी हमारा वो बेंच मार्किंग का जो आइकॉन होता था, फॉर एग्जांपल मैंने एक टेडी बेयर ड्रा किया तो मुझे पता होता था कि जिस पेज में मेरा टेडी बेयर रखा हुआ है ना, आज मैंने होमवर्क में यही लिखना है, क्योंकि उस वक्त डायरीज़ का इतना ज़्यादा फैशन होता नहीं था, ट्रेंड में नहीं थी डायरीज़, तो हम इस तरह से किया करते थे, हर स्टूडेंट करता है। तो असल में बेंच मार्किंग को समझाने के लिए ना मैंने आपको उसकी एग्जांपल दिया। बेंच मार्किंग क्या है कि आप एक निशानी लगा लेते हैं। अब मैं आपको मैथ की बुक से रिलेट करके बताती हूँ कि बेंच मार्किंग क्या है। होपफुली आपकी आपका जो कंसेप्ट है ना वो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखें फॉर एग्जांपल मैं एज अ करिकुलम डेवलपर काम कर रही हूँ, ठीक है। अब मैं बेंच मार्किंग किस तरह से करूँगी? मैं बेंच मार्किंग इस तरह से करूँगी कि फॉर एग्जांपल मैंने अपने वन क्लास के स्टूडेंट्स को मैथ के कंसेप्ट्स देने हैं तो मेरी बेंच मार्किंग ये होगी कि वन क्लास में मैं सिर्फ वन डिजिट या टू डिजिट के इनको क्वेश्चंस दूंगी, ठीक है। प्लस के क्वेश्चन ऐड करूंगी, माइनस के ऐड करूंगी, मल्टीप्लिकेशन के ऐड करूंगी और डिवीजन रहने दूंगी ताकि वो मल्टीप्लिकेशन के साथ ना डिवीजन को मिक्स ना कर दें। फॉर एग्जांपल मैं अपनी स्ट्रेटजी बता रही हूँ, ठीक है। अच्छा, फिर टू क्लास में मैं उनको चारों फंक्शंस देती हूँ, प्लस के भी, माइनस के भी, मल्टीप्लिकेशन के भी, डिवीजन के भी दे देती हूँ। अब मैंने एक नया बेंचमार्क ऐड कर दिया डिवीजन का टू क्लास में, ठीक है। और साथ साथ मैंने एक और बेंचमार्क ऐड कर दिया टू क्लास में कि मैं इनको थ्री डिजिट्स वाले, फोर डिजिट्स वाले क्वेश्चन भी दूंगी और कैरी वाले क्वेश्चन दूंगी प्लस माइनस में, ठीक हो गया। अब जब मैं इनको थ्री क्लास में लेके जाती हूँ तो मैं कहती हूँ कि मैं अपने बच्चों को इन चारों बेसिक अरिथमेटिक फंक्शंस के साथ ना थ्री क्लास में मैं क्या पढ़ाऊँगी, मैं इनको डेली लाइफ एग्जांपल मतलब स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस भी करवाऊंगी, ठीक है। फिर और बेंचमार्क मैं एक ऐड करती हूँ ये कि मैं इनको टाइम का कंसेप्ट दूंगी थ्री क्लास में, ठीक हो गया। फिर मैंने फोर क्लास में और बेंच मार्क्स ऐड कर लिए, फिर फाइव में और बेंच मार्क्स ऐड कर लिए, मैंने फ्रैक्शन ऐड कर ली, मैंने अलजबरा ऐड कर लिया, थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं टच दे दिया, मैंने यूनिटरी मेथड ऐड कर दिया, मतलब इस तरह की चीज़ें मैंने ऐड कर दी। और हर क्लास में मैं अलग अलग जो बेंच मार्क्स हैं ना वो ऐड करती गई। एक तो ये एग्जाम्पल हो गई बेंच मार्क की, ठीक है। यानी मैंने कौन से लेवल पर किस क्लास में कौन कौन से कंसेप्ट अपने बच्चों को पढ़ाने हैं, ये मेरी बेंच मार्किंग है। अगर विद इन द क्लास में देखूँ, सेम क्लास में देखूँ, तो मैं बेंच मार्किंग इस तरह से करूँगी कि मैंने एक हफ्ते के अंदर ना, एक वीक के अंदर मैंने अपने बच्चों को इतना कवर करवाना है, ठीक है। ये कंसेप्ट ईजी है तो मैं इसको दो दिन में कवर करवा लूँगी, ये मेरी बेंच मार्किंग है एज अ टीचर। अच्छा, अब मैं ये सोचूँ कि ये कंसेप्ट ईजी नहीं है, इस मतलब ये वाला तो ईजी है और इससे नेक्स्ट वाला जो मेरा कंसेप्ट है ना वो बहुत टफ है, वो टाइम टेकिंग है। हालांकि मेरे सिलेबस में सब चैप्टर्स को इक्वली डिवाइड किया हुआ है, लेकिन मैं अपने बिहाफ पे एक बेंच मार्किंग कर लूँगी कि नेक्स्ट टॉपिक जो आ रहा है ना, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस होगा इस चीज़ का, नेक्स्ट टॉपिक बहुत टफ आ रहा है तो मैं क्या करूँगी, मैं इस टॉपिक में से थोड़ा सा टाइम निकाल लूँगी और नेक्स्ट टॉपिक जो है ना मैं उसके लिए ज़्यादा टाइम बचा लूँगी। अच्छा, एक तो ये मेरी बैंक बेंच मार्किंग की हो गई ना एग्जाम्पल। फिर फॉर फॉर एग्जांपल मैं कहती हूँ कि मैं ना पूरा वीक जो कुछ पढ़ाऊँगी ना, मैं मंडे को इनका ग्रैंड टेस्ट ले लूँगी, ठीक है। एक वीक पढ़ा के मंडे को ग्रैंड टेस्ट ले लूँगी। ये मेरी बेंच मार्किंग है कि मैंने एक हफ्ते के बाद, एक वीक के बाद ज़रूर अपने स्टूडेंट्स का टेस्ट लेना है, ठीक हो गया। या मैं ये कहती हूँ कि मैं एवरी मंथ इनका एक टेस्ट कंडक्ट किया करूँगी, ये मेरी बेंच मार्किंग है एज अ टीचर, ठीक है। तो ये बेंच मार्किंग में टाइम का फैक्टर भी हो सकता है, करिकुलम का फैक्टर भी हो सकता है, लेकिन जो मैंने आपको पहली एग्जाम्पल दी ना, अगर आप SNC के साथ रिलेट करेंगे ना तो पहली एग्जांपल ज़्यादा फिट आती है कि मैंने वन क्लास में कौन से कंसेप्ट देने हैं, टू में कौन से देने हैं, थ्री में कौन से देने हैं एंड सो ऑन। अच्छा, अब हम आ जाते हैं एस एल ओज। एस एल ओज क्या होते हैं? एस एल ओज होते हैं स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स, ठीक हो गया। अच्छा, अब सिंपल मायनों में अगर मैं आपको समझाऊँ ना, तो जो स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स है ना, ऐसे समझ लें जो हमारे स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स हैं ना, ऑब्जेक्टिव की जो थ्री टाइप्स मैंने आपको पढ़ाई थी, जनरल ऑब्जेक्टिव, स्पेसिफिक और बिहेवियरल ऑब्जेक्टिव्स, उसमें जो सब्जेक्ट जो हमने पढ़े थे ना स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स, आप बिल्कुल सेम चीज़ है, ठीक है, स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स।
कि मतलब अब हम जो चैप्टर पढ़ा रहे हैं ना at the pinch of time, हम जो लेसन डिलीवर कर रहे हैं, जो कुछ अब हम पढ़ा रहे हैं एज अ टीचर, उसको पढ़ाने के बाद हमारे स्टूडेंट्स के बिहेवियर में क्या चेंज आएगा, हमारे स्टूडेंट्स क्या सीखेंगे, हमारे स्टूडेंट की लर्निंग में क्या चेंज आएगा, वो क्या न्यू लर्न करेंगे, वो कोई एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे, वो क्या करेंगे। ये होते हैं हमारे एस एल ओज, ठीक है। अगर हम इसको डिफाइन करेंगे ना इंग्लिश में, मतलब इसका अगर कीवर्ड बताऊं तो, तो हम ये कहेंगे it indicates that student will know या should be able to do blah blah and blah, ठीक है। अब कॉम्पिटेंसी क्या है आपका, uh, आपकी वो फोर्स है, आपका वो, आपकी वो कैपेबिलिटी है जो आपको लर्निंग के काबिल बनाते हैं। स्ट्रैंड क्या है, की लर्निंग एरिया है। स्टैंडर्ड क्या है आपके पास, स्टैंडर्ड जो है ना वो फर्दर इलेबोरेशन है आपकी, अ, इसकी स्ट्रैंड्स की। और आपके पास बेंच मार्किंग क्या है, it indicates what student should know, मतलब बेंचमार्क हमें ये बताता है कि स्टूडेंट क्या जानेंगे इन द फ्यूचर। और एस एल ओज हमें क्या बताते हैं, what the students will be able to do, ठीक है। स्टूडेंट्स लर्निंग के बाद ये चीज़ करके दिखाएंगे हमें, ये चीज़ हो जाएगी, ठीक है। बेंच मार्किंग जो है ना वो हमारे करिकुलम के डेवलप होने से पहले का काम है, लेकिन एस एल ओ जो है वो हमारी इम्प्लीमेंटेशन, करिकुलम की इम्प्लीमेंटेशन के बाद का काम है। तो बेंच मार्किंग में और एस एल ओ में यही मेन डिफरेंस है। होपफुली आपको ये बात समझ में आ गई होगी, आपको अच्छे से कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, टिल then अल्लाह हाफिज़।